हाँ तो इस वीडियो में हम सीखेंगे कि sand किस zone का है वो हम कैसे डिसाइड करें, ठीक है। क्योंकि कंस्ट्रक्शन site में आप अक्सर देखते होंगे कि दिया हुआ कि zone फर्स्ट जो है किसके किस काम के लिए यूज होना है, zone सेकेंड और zone थर्ड प्लास्टर के लिए यूज होना है कि एग्रीगेट के लिए यूज होना है, वो दिया होता है किस zone का sand इस जगह पे यूज होगा। तो zone हम डिसाइड कैसे करें, site पे तो sand आके गिर जाता है, ठीक है, sand आके site पे डंप हो गया, लेकिन वो zone हम डिसाइड कैसे करें किस zone का वो sand है। ये तो लेबोरेटरी में टेस्ट जो होता है उससे पता चलेगा, लेकिन अगर आप खुद से ये टेस्ट करना चाहते हैं और निकालना चाहते हैं कि ये sand किस zone का है, तो हम बताएंगे आपको इस वीडियो में, ठीक है। तो ये excel सीट हम ओपन कर लेते हैं, ठीक है। अब excel सीट हमने ओपन किया, इसमें आप देख सकते हैं लिखा हुआ है सीव साइजेस, ठीक है। Sieve size ten M M, four point seven five M M, two point three six M M, one point one eight M M, और ये छः सौ माइक्रोन है, तीन सौ माइक्रोन है, डेढ़ सौ माइक्रोन है, पचहत्तर माइक्रोन का सीव है और नीचे में लास्ट में पेन है, ठीक है। ये किस तरह से बना होता है हम फिगर में एक बना के आपको दिखाते हैं किस तरह से ये पेन होता है। जैसे कि आ, इस तरह से एक पूरा पेन को लगा दिया जाता है, ठीक है। यहाँ से ऐसे करके पेन पूरा सेट हो जाता है, ऐसे ऐसे करके सारा पेन एक के ऊपर एक सेट हो जाता है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप सबको ऐसे ऐसे सेट कर देते हैं और नीचे में लास्ट में पेन लगा देते हैं, ठीक है। सबसे पहले सबसे ज़्यादा जो एम एम का है वो सीव लगेगा, यानी टेन एम एम, उसके बाद four point seven five M M का, उसके बाद two point three six M M का, उसके बाद one point one eight M M का, उसके बाद छः सौ माइक्रोन, तीन सौ माइक्रोन और डेढ़ सौ माइक्रोन, ऐसे करके लगेगा। अब इसे क्या करना होता है, इसमें हम सैंपल लेंगे। कितना सैंपल लेंगे, सैंपल लेंगे वन थाउजेंड ग्राम यानी एक के जी, ठीक है। एक के जी सैंपल लेंगे sand का। उसे क्या करेंगे, सैंपल sand का लेने के बाद इस जो ये सीव का ऊपर वाला टॉप हिस्सा है इसमें sand को हम फिल कर दे, पूरा डाल देंगे। एक किलो sand जो भी हम वेट किए हैं उसको इसमें डाल देंगे और ऊपर से एक पैन लगा देंगे, ठीक है। इसे ढक देंगे पूरा, और ढकने के बाद ऊपर, ठीक है, नीचे सेक करेंगे, दाएं बाएं सेक करेंगे, तिरछे में सेक करेंगे, ठीक है। मतलब तिरछे में भी उस पैन को सेक करेंगे, इसको ऊपर से नीचे से हाथों से प्रेस करके चारों साइड में सेक करना होता है। कितने मिनट, फिफ्टीन मिनट, ठीक है, फिफ्टीन मिनट सेक करना होगा।
ठीक है, पंद्रह मिनट सेक करना। अगर ये मशीनरी से कर रहे हैं तो पाँच मिनट काफ़ी है, पाँच मिनट में ये हो जाएगा। अब इसके बाद क्या होगा, एक एक पेन को हमें हटाना होगा। जैसे कि ये है, इसमें से एक पेन हटाया हमने तो एक ये पेन है, ठीक है, टेन एम एम वाला, इसमें कोई भी sand रिटेन नहीं हुआ तो क्या हो जाएगा, जीरो, ठीक है। दूसरा पेन हमने उठाया four point seven five M M का, तो उसे ये जो पेन है इसके sand को हमने फिर वेट किया, ठीक है, जो कि आया तीन ग्राम, ठीक है, हमने लिख लिया जीरो ग्राम, तीन ग्राम। इसी तरह से सारे पेन को हटाया और सबका वेट किया और सबको लिखते गए, देख रहे हैं, सबको लिखते गए इस चार्ट में। इस चार्ट का हेडिंग पहले देख लीजिए, sieve size weight retain in gram, cumulative weight retain, cumulative percentage weight retain, ठीक है, क्यूमुलेटिव परसेंटेज पासिंग, ये फॉर्मेट है। तो सबसे पहले सीव साइज को, सीव साइज में सीव साइज जो जो है वो लिख देंगे। वेट रिटेन, जिस सीव पे जितना वेट आया sand का पूरा सेक करने के बाद उसे लिख दिया। क्यूमुलेटिव वेट में क्या है ये देख सकते हैं आप, जीरो के सामने जीरो है। अब excel सीट में हम दिखाते हैं आपको, और excel सीट हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे जहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि इसमें केवल आप इस चीज़ को सेंड चेंज करेंगे ना, वेट को केवल चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिक सारा कुछ चेंज हो जाएगा, आपको कुछ भी नहीं करना है। सब में फार्मूला सेट है। जैसे कि ये जीरो है तो यहाँ पे जीरो हो गया, ये भी जीरो और यहाँ पे हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड में से जीरो माइनस होगा तो हंड्रेड आएगा। पासिंग का फार्मूला आप देख ही सकते हैं, hundred minus C P R है, मतलब क्यूमुलेटिव परसेंटेज वेट, ठीक है, वेट रिटेन, ठीक है, सी पी आर हो गया। यहाँ पे तीन ग्राम है तो क्यूमुलेटिव वेट रिटेन तीन ग्राम आया। ये कैसे आया, ये ऊपर वाले को, जैसे कि क्यूमुलेटिव वेट रिटेन जीरो और प्लस वेट रिटेन, ये दोनों ऐड होगा, ठीक है, ये दोनों ऐड होगा तो ये आएगा, तो तीन आ गया। अब नीचे वाला इक्कीस कैसे आया, इक्कीस ये वाला और ये ऐड होगा, ठीक है, ऊपर नीचे ये सब ऐड होगा तो क्यूमुलेटिव वेट रिटर्न आएगा, ठीक है। तो इसके लिए हमने एक फार्मूला अप्लाई कर दिया है E seven plus D eight, और उसको इस तरह से ड्रैग कर दिया है नीचे तक, देख सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं एक हज़ार ग्राम हमने लिया था sand और एक हज़ार ग्राम यहाँ पे आ गया। तो यही है, ये सब ऐड करते हुए जाएंगे तो हमारा लास्ट में जाके लास्ट वाला जो बचेगा एक हज़ार ग्राम होगा। अगर इन सबको भी ऐड करेंगे तो वो भी वन थाउजेंड ग्राम भी आएगा। चलिए दिखा देते हैं, equal to sum, equal to sum, ठीक है, और यहाँ से इसको ड्रैग करके ब्रैकेट बंद, इंटर। देख सकते हैं एक हज़ार ग्राम है। इसमें क्या है, सिंपल इसी तरह लिख दिया गया है और इसमें सभी नंबर को जोड़ के लिख दिया गया है, ठीक है, एक जगह पे। तो क्यूमुलेटिव वेट ये होता है। इसके बाद इसका परसेंटेज निकालना है। तो परसेंटेज का फार्मूला जो होता है वो होता है क्यूमुलेटिव वेट, ठीक है, अपान सैंपल ऑफ वेट वन थाउजेंड। तो देख सकते हैं आप E seven upon one thousand हमने किया है, मतलब E seven cumulative weight retain zero है, तो ई सेवन की जगह पे जीरो भी हम लिख सकते थे, zero upon one thousand into hundred, क्योंकि परसेंटेज में निकालना है। बस ये फार्मूला लग गया और इसको ऐसे हमने ड्रैग कर दिया तो ऑटोमेटिक सारा हमारा कैलकुलेट हो गया। अब इसमें देख सकते हैं आप, केवल इसको हम चेंज करेंगे सब कुछ चेंज होगा। जैसे तीन सौ अंठानवे है, इसको अगर हम चार सौ कर दें, ठीक है, दो बढ़ा दिए, चार सौ इसे कर दिए और इसे एक सौ दो कर दिए, तो आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक सब कुछ चेंज हो गया, ठीक है। तो इतना आपको समझ में आया ये क्यूमुलेटिव परसेंटेज वेट रिटर्न कैसे निकला वो हमने बता दिया। एक बार हम करके भी बता देते हैं आपको, ठीक है। जैसे कि पेन ले लेते हैं, अब हम निकालते हैं क्यूमुलेटिव वेट रिटर्न तीन ग्राम का क्यूमुलेटिव परसेंटेज रिटर्न निकालते हैं। तो क्या होगा, third three cumulative weight retain, ठीक है, अपान सेम टोटल सैंपल कितना लिए थाउजेंड, ठीक है, इंटू हंड्रेड, यही फार्मूला था, ठीक है। डबल जीरो से डबल जीरो कट गया, अब टेन से थ्री को डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, पॉइंट थ्री, ठीक है, पॉइंट थ्री बार में दस से तीन कट जाएगा, तो वही यहाँ पे हमने लिखा है, ठीक है। अब इसी का अगर क्यूमुलेटिव परसेंटेज पासिंग निकालेंगे, हंड्रेड में से इसको माइनस करेंगे तो नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन आ जाएगा, हंड्रेड में से जीरो माइनस करेंगे तो हंड्रेड आ जाएगा, हंड्रेड में से टू पॉइंट वन माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा। तो इसी तरह से सारा निकल गया, ठीक है, सारा निकल गया और ये सब हमने excel सीट में सेट कर दिया है। इसका सैंपल हम आपको दे देंगे, ठीक है। अब चलिए देखते हैं कि हमारा कौन सा sand क्या है, किस zone में है, ठीक है। उसके लिए आपको बस इस चीज़ को ध्यान देना है, इसे ध्यान देना है, ठीक है, इसे ध्यान देना है और सीव को ध्यान देना है, ठीक है, इसे ध्यान देना है। चलिए देखते हैं, टेन एम एम वाला जो सीव है वो हंड्रेड परसेंट पासिंग है। हंड्रेड परसेंट किस में आ रहा है, जोन फर्स्ट में भी, जोन सेकंड में भी, जोन थर्ड में भी और जोन फोर्थ में भी, ठीक। टेन एम एम का तो हमने कर लिया। अब four point seven five M M करते करते हैं, ninety nine point seven percent pass हो रहा है, तो नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन इसमें भी आ जाएगा क्योंकि नाइन्टी नाइन से लेके हंड्रेड तक है, ठीक है। तो हमें नाइन्टी नाइन के बाद ही का चाहिए, तो नाइन्टी नाइन पॉइंट सेवन आ जा रहा है इसमें, इसमें भी आ रहा है, और जोन थर्ड में भी आ रहा है और जोन फोर्थ में आ रहा है। इससे कोई रिजल्ट हमें नहीं पता चल रहा है क्योंकि सारा तो पास ही हो जा रहा है। 2.36 में देखते हैं 97.9 है। अब 97.9 2.36 में देखिए ये जोन फर्स्ट में नहीं आ रहा है, तो इसको रेड से हम कर सक कर देते हैं क्रॉस, इसमें नहीं आया। फिर 97.9 इसमें आ जाएगा, ठीक है, तो इसे ग्रीन से टिक कर देते हैं, सेकेंड में आ गया। दोबारा 97.9 इसमें भी आ जाएगा क्योंकि 85 के बाद 97.9 आता है और फोर्थ में भी आ जा रहा है, ठीक है, फोर्थ में भी आ गया। चलो भाई 2.36 भी हो गया, टेन एम एम भी हो गया। अब 1.18 की बात करते हैं। 1.18 जो है वो 87.5 परसेंटेज पासिंग है। तो ये देखिए स्टार्टिंग में जोन फर्स्ट में नहीं आया क्योंकि ये 70 तक ही लिमिट है, हमें चाहिए 87.5, तो इसमें पास है, हम देख सकते हैं इसमें पास है क्योंकि 87.5 चाहिए और 90 तक लिमिट है, तो इसमें तो पास है, इसमें भी पास है और इसमें भी पास है, ठीक है, क्योंकि नहीं नहीं सब ये गलत हो गया, इसमें पास नहीं है। इसमें क्यों नहीं पास है, हमें चाहिए था 87.5, लेकिन ये कितना है 90 से स्टार्ट है, तो इसमें ये फेल है, ठीक। अब बात करते हैं 600 माइक्रोन की, ठीक है, 600 माइक्रोन की बात करते हैं। ये कितना पास था 600 वाला, 47.7। अब 47.7 इसमें नहीं है, फेल है। 47.7 और किसमें नहीं है, और सब में आ जाएगा, ठीक है। 35 के बाद 47.7 आता है, सब में आ जाएगा, यानी कि ये पास है, बस एक में फेल है, बाकी सब में पास है, ठीक, ये भी हो गया। अब 300 माइक्रोन को देख लेते हैं। 300 माइक्रोन 8.2, 8.2 आ रहा है, ठीक है। अब 8.2 देखते हैं, 8.2, 8.2, 8.2 इसमें नहीं आएगा, ठीक है, क्योंकि 12 से स्टार्ट है, इसमें नहीं आएगा, लेकिन 8.2 इन दोनों में आ जाएगा, जोन फर्स्ट में और जोन सेकंड में आ जाएगा। अब 0.75, डेढ़ सौ एम एम देखते हैं, पॉइंट डेढ़ सौ माइक्रोन देखते हैं, ठीक है, डेढ़ सौ माइक्रोन पॉइंट फोर आना चाहिए, तो पॉइंट फोर किस में आ रहा है, पॉइंट फोर फर्स्ट में भी आएगा, सेकंड में भी, थर्ड में भी एंड फोर्थ में भी आ जाएगा। तो देखिए इसमें जोन सेकंड जो है अधिकतर सारा पास हुआ है, ठीक है, और बाकी सब में कुछ टिक टाक लग गया है, लेकिन जोन थर्ड में भी बस एक जगह पास नहीं हो रहा है। तो हम जो इस zone को मानेंगे, कंसीडर करेंगे, वो zone हम कंसीडर कर सकते हैं zone सेकेंड और zone थर्ड, मतलब हम इस zone में इस sand को रख सकते हैं, ठीक है। तो I think आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ गया होगा। अगर आपको समझ में आ गया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।